नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपका इस चैनल को सिस्क्राइब कर लिए और बेल आइकन को जरूर टैब कर लिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहें यूटूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज यह वाला फ्री टेलिग्राम चैनल जरूर जोइन कर लिएग नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका Study for Civil Services में पीटी एक्जामनेशन के लिए जो पेड कुजिस हम लगातार देख रहे हैं वीडियो फॉर्माट में कंटिनूउँ करेंगे आज के फिर्स्ट को साथ इसलिए सारे वीडियो नीचे प्लेलिस्ट में हैं आप वहां से देख सक यानि की एक nationally determined contribution का concept है हमारा जो ये COP21 हुआ था जिसको की Paris declaration के रूप में भी आप जानते हैं तो इसके अनुसार यहां पे प्रतेख देश जो है अपना एक राष्टी जो है निरधारित योगदान का एक कहले जे डेटाबेस त्यार करता जिसमें वो आने वाले वर्षों मे उसकी क्या जो है जैसे की गयर जीवाश मेंनन वेस या इस तरीके की एनरजी से सम्मंदित पर्यावरण के छेतर में जो जो कारी वो करने वाले हैं उससे सम्मंदित डेटा वो प्रस्तुत करते हैं ठीक तो इसमें इसी के करम में पूछा जा रहा है कि भारत 2030 वर्ष में तो उसमें हम टोटल जो उसको प्रेडूस करने में फ्यूल यूज़ करेंगे वो उसमें 50% के जो है करीब है हम नॉन फॉसल फ्यूल बेज जो है फ्यूल को यूज़ करेंगे ठीक तो यही इसमें पूछा जा रहा था हमारा C option जो है यह करेक्ट होगा हाल ही में प्रकाशित एक आत्मकथा जिसका टाइटल है यह पूरी पुस्तक का आत्मकथा का नाम है इसको किस ने लिखा है तो वह लेखा एक है योगिन्ज सिंग्यादो है इन्हीं की तरीके से जीवनी है 1999 के जो कारगिल वार थे तो वहाँ पे उस वर्ष में जो है उस य पराई में जो किये गया है तो उसके लिए सबसे यंगेस्ट परमवीर चक्र के लिए इनको जो है चुना गया था तो इन्हीं सब इवेंट्स के एक कंपाइलेशन के रूप में पुस्तक जो है इसको पुब्लिश किया गया है अभी हाली में तो नाम ध्यान रखें और पूरा हुआ है फिश्री सेक्टर के मरधन के लिए इसे योजना को जो है लॉंच किया गया था जो जल शक्ति मंत्राला है उसके द्वारा 10 सितंबर 2022 को पूर केंदरी ग्रह मंत्री गोविन बलब पंत की 135 वी जयनती मनाई गई तो ये किस राजी के पहले मुख्य मंत्री थी ये बताना है ठीक है तो ये तो आपको पता ही होगा उत्तरप्रदेश के जो है मुख्य मंत्री रहते पहले और 1956 से लेकर के जो है उसके बारात के गवर्मेंट में यहाँ पर ये भारत के केंदरि ग्रह मंत्री भी रहते हैं चरदार पतेल जी के बाद भारत के समुद्री इतिहास का प्रदर्शन करने के लिए राश्ट्री समुद्री विरासत परिसर का निर्माड कहां किया जाएगा National Maritime Heritage Complex का development किया जा रहा है जो हमारा इंडस्वाली सिविलाजेशन का port city है लोथल ठिक यहाँ पे गुजरात में हाली में उपराष्टपती जगदीप धंकर ने मजम उल बहरायन पुस्तक के अर्भी संस्क्रण का विमोचन किया तो मजम उल बहरायन जो है किसने लिखिया यह पुस्तक तो यहाँ पे देखेंगे जो है यह मुस्लिम रूल के टाइम पिरिट में दाराशिको के दोरा यह लिखी गई थी पुस्तक उस समय की historical events के बारे में मुलता है यह पुस्तक जो है फारसी में लिखी गई थी तो अभी रिसेंट्ली इसके अर्भी वरजन का जो है हमारे जो वरतमान के उप्राश्ट पति हैं चकदीब धंकरजी ने इसको किया है 9 सितंबर 2022 को प्रदान मंतरी टीबी मुक्त भारत अभियान का शुबारम किस ने किया ठीक है तो डेट इंपोर्टेंट अभियान रखे इसको लांच किया है मारे राष्ट पती जी ने और अभी हमने पिछले वीडियो में अभी देखा था कि जो निक्षय 2.0 पोर्टल लांच किया था एक डिजिटल माध्यम में टीबी से समंदित तो इसको भी यहां पर इसी जो है प्रधान मंतिर टीबी मुकत भारत अभियान के साथ ही किया गया था ठीक तो इसको ध्यान रखेंगे खाली में हिरोईन यानि के जो माधक पदार्थ होता है तो इसकी तसकरी के रोक्ताम के लिए गियर बॉक्स जो है एक ऑपरेशन शुरू किया गया है किस के दोर ठीक है तो यहां पर टर्म ध्यान से देख लेजए ऑपरेशन गियर बॉक्स इसको शुरू किया है जो यह यानि केंटी टेररिस्ट स्कॉर्ड और डिरेक्टरेट ओफ रेवन्यू इंटेलिजेंस एक यह डिपार्टमेंट है तो इन दोनों के जो है संयूक तूरूप से इस अभियान को चलाए गया है भारत में आयोजित होने वाले फीफा अंडर 17 महिला विश्वकप 2022 का शुबं इसका नाम है इभा, आप्शन ए जो है यह और जो है यह करेक्ट होगा, मतलब यह है कि जो हमारे गिर अशियां qrg बारत में यह जगह यह जहाह पे उनकी जए एक महिला याणि की अशिया अनी एक लाइन बदिचान के रूप में इसको दर्शाय गया है जिसका नाम है जो वर्तमान में पाकिस्तान में इस्तित है, तो इसकी खोज N.G. मजूमदार ने किस वर्ष में की थी, तो ये वर्ष है हमारा 1931, option B, सूती के कपड़े का टुकड़ा जो है, कहां से प्राप्ट हुआ, तो जो cotton के cloths होते हैं, तो इसके कपड़े का एक piece जो है, यहां पे इंडस्वेली सिवलाजेशन का जो site है, मोहन जोदरो हो है, यहां पे जब जो है expedition किये जा रहे थे, जॉन मार्शल की जो है अध्यक्षिता में, तो यहां से ये प्राप्ट हो हैं, ठीक, तो ध्यान रखेंगे, तो यहां पे जोट का पता लगाने वाला यहंत्र जो है, वो क्या बोला जाता है उसको, तो वो था polygraphic test होता है, जिसके दोरा जोट का पता लगा जाता है, सीस्मोग्राफ बिसिकली जब अर्थक्विक आता है, तो वहाँ पे उसको waves को measure करने के लिए हम इसका use करते हैं hydrometer जो होता है इसका उपयोग हम कहा करते हैं जो जैसे कोई भी liquid है उसकी घनत तो यानि की density जो है उसको measure करने के लिए और एनिमोमीटर जो होता है ये विंड यानि की जो हवा होती है उसकी स्पीड को मीजर करने के लिए इसको यूज कर लेते हैं तो चारों को देख लिए हमने इसमें ए उप्शन करेक्ट है फिलाल इनने से कौन सा जीव अपनी तवचा से स्वशन करता है ठीक है तो देखे रेस्पिरेशन यानि की जो सांस लेने की प्रतिया होती है जिसे हमारे आपके शरीर में नाख है तो यहाँ पे जो केचव यानि की अर्थवाम होते हैं ये अपनी तवचा से स्वशन करते हैं इसके अलावा जिसे की जो मेड़क होता है तो अगर वो अंडर वाटर लोहे में जंग लगना किस प्रकार का परिवर्टन है ठीक तो देखे खुला लोहा ऐसे काफी समय तक अगर खुली वस्ता में चोड़ देंगे जिसे घर के बाहर माली जा आपने कोई लोहा रख दिया तो उसमें क्या होता ऑक्सिडेशन हो जाता है तो उसके उपर ऐसे जं प्रकार नहीं प्राप्त हो सका परंतु 1937 से 1947 के बीच में इसके लिए वो जो है कितनी बार नॉमिनेट किये गए थे यान की मनुनीत किये गए थे तो इसकी संख्या है कुल पाच गांधी जी के मित्र हर्मन कालिन बाख किस दिश से समय थे तो जो गांधी जी के साउथ अफरीका में जो निवाज के दोरान यहीं पर इनकी मित्रता हुई और जो यह जितने भी non cooperation के type के moment और laborers के लिए जो fight करना तो इन सब में बढ़ चड़कर इन्होंने जो है गानी जी की साहता की तो इन सब से संबने थे C option correct है तो इनका नाम ध्यान लिखेगा जरूर निमनलिकित में से कौन सी जो यहां पर substance है जल में आसानी से गुलंशील है तो ammonia जो होता है यह आपका आसानी से जल में गुलंशील होता है ऐसा क्यों होता है कि जो जल और ammonia के बीच में hydrogen की bonding होती है वो काफी जिल्दी होती है और इस जो ammonia और water के मिलने के बाद जो solution तयार होता है वो nature में basic होता है याने छारी होता है देखिए सोना यानि जो gold होता है इसको किसमें घोला जा सकता है यानि कि gold जो है dissolve हो जाता है यह पूछा जा रहे आप से इस question में तो aqua regia यानि कि इसको royal water भी कहा जाता है basically ये एक mixture होता है किसका nitric acid और hydrochloric acid का जिसका ratio होता है 1 raise to 3 तो ये मिल करके बनता है aqua regia तो यहाँ पे जो है जितने जैसा ये platinum, gold ये सब जो metals है इसको ये पूरी तरीके से dissolve कर सकता है aqua regia तो ध्यान रखेंगे इसमें D option हमारा जो है ये correct है मानव गुर्दय में बनने वाली पत्री stone जो हो जाता है आपको kidney में आपने सुना होगा तो किससे वो मिल करके बना होता है तो calcium oxalate जो है option D इससे बना होता है और एक चीज़े ये ध्यान रखेगा कि जो हमारा tomato होता है tomato तो उसमें oxalic acid जो है वो पाय जाता है beach वेगार especially जो है इस लिखाने को मना किया आता है क्योंकि उसके वज़े से आपको यहाँ पे stone की थोड़ी problem जो हो सकती है तो calcium oxalate ध्यान रखें केंदरी चमणा अनुसंदान संस्थान कहां स्थित है ये बताना है तो हमारा जो council of scientific and industrial research संस्थान है CSIR उसके मतरगत है हमारा central leather research institute जो है वर्क करता है और ये स्थित है तमिल लाडू के जो है चन्नाई में भारती गन्ना अनुसंदान संस्थान कहां स्थित है sugar cane research जो हमारा institute है ये उत्तर पुदेश की capital लखनों में स्थित है chlorine का इस्तेमाल किसके लिए के आता ही ये पुछा आया रहा है यहां पे हमसे तो इस options में देखेंगे तो जो हमारा bleaching powder होता है जिसको कि हम disinfectant के रूप में भी कई बार use करते हैं और यहां पे कई बार उसको जो है जो ये गंदे कपड़े होते हैं laundry में वहां पे भी cleaning agent के रूप में यूज करते हैं तो इसके निर्मार में इसका यूज होता है हम option B को चूज करेंगे इसके लावा chlorine के जो इस्तेमाल है जो water का purification का process है उसमें भी यूज करते हैं bleaching powder का जो formula है इसको भी आप ध्यान रखिएगा कई बार यह भी पूछ लेते हैं इसको calcium hypo chloride बोलते हैं CAOCl2 निमनलकित में से मानव शरीर में सरवादिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्तो जो है कौन सा है तो मानव शरीर के अलावा maximum चीज अगर आप देखेंगे अपने surrounding में तो सब किस से मिलके बने है carbon से मिलके यह तो बने है तो carbon को चुनेंगे हम option C निमनलकित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित है यह बताना है typing थोड़ा mistake है कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं होना चाहिए not चुकि शुरू के तीन जो है वो ठीक है यह discoveries जो है उसके जो discover रहे हैं उनके नाम ठीक लिखे है penceline जो है bacteria causing जो है discovery जो है यह 1928 में की गई थी आपका इनके दोरा Alexander flaming के दोरा ठीक है Robert hook के दोरा नहीं तो यह वाला पेर जो हमारा है यह गलत है यही इसमें पूछा जाना चाहिए था तो ध्यान रखेगा मैंने लिखित में से जो बहुत तिक राशियां और उनकी जो मात्रकों की जोड़ी है कौन सी सही नहीं है ठीक तो यहाँ पे देखे यह units लिखी है और यह physical quantities हमारी है तो इसमें से सही नहीं है option C pressure यानि की दाब के लिए डाइन लिखाई यह गलत है pressure की unit जो होती हो Pascal होती है ठीक प्रतिबल का SI मात्रक क्या होता है ठीक है तो देखे जो है कोई भी external force किसी जो हमारे यह area पे लग रहा है external force तो इसको जो measure करने की हम कहले जे quantity है हमारी यह stress होती है और इसका unit हम देखते है यह newton प्रती meter square होता है ठीक तो यह D option मैं है इसको choose कर लेंगे Center for DNA Fingerprinting एवं diagnostic जो है यह कहाँ परस्तित है ठीक तो जैसे यह इसमें forensics के cases में आप देखते होंगे Fingerprinting और DNA test वगर किया जाती है तो इसके लिए एक जो center है इसको establish किया गया है है हैदराबाद में बर्श 1990 में जापानी encephalitis का कारक जो है क्या होता है यानि कि जो causative agent है वो कह लिजे तो होता है यह virus के दौरा और यह spread कैसे होता है तो जो है यह infected मच्छरों के bites से जो है होता है और इसमें basically होता क्या है कि brain जो है उसमें swelling की घटना होती है usually जो हमारे grammyr और agricultural areas है यहाँ पे दिखा जाता है mostly Asia और यह west pacific का जो area है यहाँ पे अगला है meningitis stroke जो है निम्रमें से किस भाग को प्रभावित करता है human body में तो यह basically हमारे एक inflammation की condition develop करता है brain और spinal cords के हिस्से हैं शरीर के इसमें तो यह option को चूज करेंगे यह भी एक तरीके का mostly देखा जै तो viral infection होता है परन्तु जो government of India एक्ट 1935 का बनाया था बेटीचर्स ने तो देखेंगे तो हमने जो हमारा वर्तमान सम्मिदान है तो इसमें से कई सारे provision हमने इस act से जो चुकि उस समय follow हो रहे थे इंडिया में तो हमारे लिए suitable थे उसमें डलना असानी से तो हमने उसको adopt कर लिया था अलाग इसके बावजूर भी हमने कई देशों के सम्मिदान से और भी जो अलाग अलग प्रावदान लिये हैं तो उसकी विलिस्ट आपको पता होनी चाहिए अगला देखें कि भारत में इनने से किसका जो है सरवोचस्थान है तो देखें भारत में चुकी जो है governance का सबसे basic document क्या है हमारा constitution constitution of India ठीक तो chief justice चाहिए हूँ चाहिए president हो prime minister हो यह सब क्यूत पत्ती इसी constitution के दोरा होती है अलग-अलग अच्छेद में जैसे इनके बारे में प्रावधान है जैसे आप article 124 से supreme court के बारे में पढ़ने लगते है ठीक president के बारे में article 52 पढ़ते है प्रादान मंदरी के post के बारे में आप 74 article से पढ़ने लगते है ठीक है तो इस सब क्या है कि इस constitution के बनाय हुए पद है जो कि देश में कारी रथ है तो सबसे highest position हमारे constitution की ही है ठीक तो ध्यान रखेगा विश्व का सबसे उंचा जल प्रपात जिसका नाम है एंजिल जल प्रपात किस नदी पर वस्तित है तो ये है आपका जो है वेनेजुएला में साउथ अमेरिका में जिसमें भारत भी सदसे है भारत कब इसका सदसे बना था 2017 में ठीक है उसी वर्ष पाकिस्तान मना था और ये foundation कब हुआ था इस ग्रूप का 2001 में ठीक है तो यह सब facts जो basic है इसको ध्यान रखेगा तो 2022 में अभी जो है इसकी 22 में जो हमारे ये राष्टा ध्यक्ष है इनके परिशत की बैटक होनी है तो ये कहां आयोजित की जा रही है तो ये हो रही है आपका उसबेकिस्तान में और इसका जो यहाँ पर city है समरकंत है यहाँ पर तो इसको ध्यान रखेगा 12 से 15 सितंबर के बीश तो ये कहां पर हो रहा है तो ये गौतम बुद्धनगर में हमारा जो greater noita basically होना चाहिए यहाँ पर आयोजित हो रहा है 11 सितंबर 2022 को मजगावव डॉक शिप बिल्डर्स लिम्टेड ने 17A परियोजना के तीसरे युद्धपोत का जलावतरन किया है इसका नाम किया है ठीक है तो देखिए प्रोजेक्ट 17A जो है इसको शुरू किया गया था वर्ष 2019 में जो है ये हमारे जो ये वार्शिप काइंड ओफ जो ये है ना शिप तो इसके development के लिए तो इसमें कई जो है number of ships का development है तो अभी तीसरा जो है इसमें launch किया गया है इसका नाम है तारागिरी ठीक है इससे पहले जुद्ध लांच किये जा चुके है पहले का नाम था नील गिदी और समुदाय के बीच जागरुकता पैदा करने के लिए नशामुक्त भारत अभियान कब शुरू किया था, तो भारत से जो है ये नशे वाली चीजों को पूरी तरीके से समाप्त करने के लिए नशामुक्त भारत अभियान शुरू किया था, जो हमारा मिनिस्ट्रिय और सोश काफ़ important question भी आई ये किये हाल इमें किस अदेश के कार्लोस अलकारेज ने US Open Tennis Championship 2022 में अपना पहला Grand Slam खिताब जो है जीत लिया है ठीक है तो कार्लोस ये अलकारेज जो है ये इसके हैं एस्पेन के ठीक तो इन्होंने अपना पहला Grand Slam जो जीता है यहाँ पर option A को चूस करेंगे आप इसमें question ये हमको comment करके बताईए कि यहाँ पर इन्होंने पहला Grand Slam अपना जीता है तो किस अदेश के खिलाडी को इन्होंने हराया था सितंबर 2022 को दो दिन का राष्टी रक्षा सूर्च में लगू मध्यम उद्यम सम्मिलन और प्रदर्चनी कहा है उजीत किया गया ठीक है तो जो MSMEs हमारे हैं जो है ये इस प्रकार की उद्ध्यों होते हैं तो defense sector में जो कारे कर रहे हैं तो इनका दो दिवसी एक प्रदर्चनी है यानि कि हमारा exhibition है तो ये organize किया गया है यहाँ quota में राजस्तान option B और जो ओम बिल्ला जी है हमारे लोगसभा के speaker उन्होंने इसको inaugurate किया था इसको भी ध्यान रख सकते हैं आप हाल ये में चित्रांगुडी अक्षिय भ्यारण को रामसर स्थलो की सूची में शामिल किया गया है जो कहां सती थे ये बताना है ठीक है तो अभी अगस्त के महिने में तमिलाडू स्टेट से जो है चार ऐसी साइट्स को रामसर साइट्स में जो है आड़ किया गया था उसी में से एक चित्रांगुडी वर्ट संक्षुरी भी है जो कि यहीं तमिल नाडु में सतीत है डिय उप्शन को चुनेंगे आपको एक question का अंसर यह बताना है कि वर्टवान में भारत में कुल कितने रामसर साइट्स जो हैं हो गए हैं कुल संक्षा जड़ा कॉमेंट करके बताईए तो 11 सितंबर 2022 को आचार विनोबा भावे जी की 127 वी जयनती मनाई गई है तो question यह है कि इन्हें जो है किस वर्ष भारत रत्न से सम्मानित किया गया था तो 127 वी जयनती इनकी मनाई गई है इसको भी ध्यान रखिएगा भारत रत्न विनोबा भावे जी को दिया गया था वर्ष 1983 में option B T20 Asia Cup 2022 का जो खिताब हुआ भी श्री लंका ने किस अदेश को हरा करके जीता है तो final में श्री लंका और पाकिस्तान पहुंचे थे तो आज की वीडियो में हम यहीं तक रखेंगे सारे questions को प्लीज आप देख लिए हमने आपसे जो भी questions पूछे हैं प्लीज उसको आंसर कीजेगा हम आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए नमस्कार जैहिंत